Lucknow का हमारा ये शहर आखिरी पड़ाव पर है। कुछ और खींच सकते थे पर घाम बड़ा तेज़ है, बहुत तेज़ धूप लग रही है। हम तो ऐसे बढ़िया से ओढ़े वोढ़े हुए थे, पर ये हमारे दोस्तों को लगा कि साहब ठीक नहीं लगेगा। अब ओढ़ ले, अब तो ठीक है। हाँ, ये क्या है भाई साहब, ये हाथी तो बने हुए हैं।
ये अंबेडकर पार्क है और नए लखनऊ में नए दौर में, पुराना लखनऊ था बागों का शहर था, तो कई सारे बाग थे, विलायती बाग, बनारसी बाग, बुलंद बाग, वजीर बाग, चार बाग।
हाँ,
नया लखनऊ जो है वो पार्कों का लखनऊ है, तो उसमें Ambedkar park, Lohia park, Janeshwar Mishra park, ये पार्क वो पार्क, सब पार्क हैं। तो ये अंबेडकर पार्क है और ये हाथी, चूँकि मायावती जी ने इसको तामीर करवाया तो हाथी वहाँ पर है।
पत्थरों पे एक बड़ा अच्छा शेर सुना रहे थे आप, वो सुनाइए पहले।
पत्थरों पर कई शेर हैं। वो सुदर्शन फाखर का शेर है कि असल में लखनऊ का नाम कई जगह लिटरेचर में शहर अदब या शहर वफा या शहर मोहब्बत के नाम से आया, तो वो उनका शेर, हालांकि लखनऊ में नहीं कहा गया वो। पत्थर के सनम पत्थर के खुदा पत्थर के ही इंसान पाए हैं, तुम शहर मोहब्बत कहते हो हम जान बचा कर आए हैं। तो पत्थर पे शेर तो मीर का है।
हाँ,
इश्क एक मीर भारी पत्थर है, कब ये तुझ नातवां से उठता है, देख तो दिल के जां से उठता है, ये धुआं सा कहाँ से उठता है।
ये धुआं सा कहाँ से हो। एक बात बताइए, हम लोग आ रहे थे, वो मायावती की मूर्ति नजर आई, मायावती की और कांशी राम की, जो बसपा के संस्थापक हैं। दो तरह के डिस्कोर्स चलते हैं, दलित की बेटी वर्सेस दौलत की बेटी, और उन देवी देवताओं को मत पूजो, हैं मैं जीवित देवी देवता हूँ, वो सब क्या रहता होगा दिमाग में? मतलब how will you feel, आप एक मूर्ति का इनॉग्रेशन करें, वो आपकी मूर्ति हो, या ये बहुत ही ब्राह्मणिकल डिस्कोर्स है?
इसका एक्चुअली और वाइडर कॉन्टेक्स्ट है, और जहाँ पे हम खड़े हैं ये ये पूरा इलाका एक तरह से अगर आप देखें हिमांशु और हम गाड़ी में यही नोक झोंक चल रही थी कि लखनऊ है भी कि नहीं, क्योंकि ये लखनऊ इसको मानते नहीं है, पर जो यहाँ रहने वाले, तो वही तो मैं वही कहने की बात है कि लखनऊ कहाँ खत्म और कहाँ शुरू हुआ।
ये तो गोमती नगर को भी लखनऊ नहीं मानते हैं
नहीं, वो किसी का शेर है कि लखनऊ जो समझना है ज़रा पास आइए, इस काम के लिए बतौर ख़ास आइए, गोमती नगर में लखनऊ मिलता नहीं जनाब, अमीनाबाद चौक और नखास आइए। <laughs> तो, तो ये
जी।
तो नया लखनऊ अगर हम इसे माने, और ये है नया लखनऊ, तो इस इलाके की जो अपनी हिस्ट्री है और ख़ासकर कि नब्बे के दशक से हिस्ट्री है, वो नए उत्तर प्रदेश, नए लखनऊ, एक नई राजनीति का दौर, वो सबकी हिस्ट्री है। अगर आपको यहाँ पे अंबेडकर पार्क पूरा ये दिखाई पड़ा है, एक सौ तीस एकड़ करीब शायद इसका है जब फाइनली बना, प्रस्तावना शुरू में कम की थी। ठीक सामने आप देखेंगे उस तरफ से शुरू होता है राम मनोहर लोहिया पार्क।
और हाँ, ऑफिस के बगल में।
लखनऊ मेट्रो के ऑफिस के उधर। हाँ,
और यहाँ से एक सीधी सड़क जाती है और और आगे जाके करीब जनेश्वर मिश्र पार्क, और इधर ही है ताज होटल, पीछे हमको दिखाई नहीं पड़ रहा है अभी।
जनेश्वर मिश्र पार्क।
और इसी के उस गोमती के तट पर है सहारा परिवार का बड़ा फिल्म सिटी वगैरह वगैरह। तो ये है नब्बे के दशक की उत्तर प्रदेश की राजनीति, जहाँ पर पैसे का बोलबाला शुरू होता है एक अलग तौर पे।
हाँ,
पैसे का बोलबाला राजनीति में हमेशा रहा है, पर एक एग्जीबिशन के तौर पे पैसे का शोबाजी जिसे कहा जाता है, जो समाजवादी पार्टियों में भी आई और वो उनका एक प्रतीक बन गई। और उसके बाद एक तरह से देखा जाए तो ये उस उस राजनीति का जवाब भी है और उसी राजनीति का प्रोडक्ट भी है कि आप किस तरह से पार्क को, लैंड, रियल एस्टेट, पत्थर की मूर्तियाँ, उससे आप कैसे एक राजनीतिक लड़ाई लड़ा लड़ा करते हैं।
सिंबोलिज्म।
और अच्छा, इस पे बहुत सारी बातें होंगी, आपने दो बातें ऑलरेडी कह दी हैं, मैं उन बातों से हटकर एक बात कहना चाहूँगी, वो ये है कि इस पार्क के अंदर जो आर्किटेक्चरल वैल्यू है एक्चुअली वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि इसकी जो कल्पना करी सतीश गुजराल साहब ने भी इसके इसके लेआउट के आर्किटेक्ट रहे, और उसके अलावा एक डिज़ाइन आर्किटेक्ट करके, शायद मैं नाम गलत जा रही हूँ, पर डिज़ाइन आर्किटेक्ट करके एक ग्रुप है दिल्ली बेस्ड, उन्होंने भी इसमें काफ़ी उनका कंट्रीब्यूशन रहा। तो उन लोगों का कहना है कि इसका जो लेआउट और इसकी जो आर्किटेक्चर है उसमें कई तरह के इन्फ्लुएंस है। उसमें <coughs> इजिप्शियन स्फिंक्स का भी इन्फ्लुएंस है, उसमें बौद्ध आर्किटेक्चर का भी इन्फ्लुएंस है, उसमें अशोक के स्तंभ का भी इन्फ्लुएंस है। <coughs> तो एक तरह से एंशिएंट इंडियन आर्किटेक्चर और एक ग्लोबल इन्फ्लुएंस को लेकर है। <coughs> अंदर मेन गुंबद में अंबेडकर की एक बहुत इंटरेस्टिंग मूर्ति है। अभी हम अंदर जा नहीं पा रहे क्योंकि हमारा समय भी नहीं और अभी खुला भी नहीं है पार्क, जो एक बहुत बड़ी पत्थर की कुर्सी पे बैठे हैं, एक तरह की आराम कुर्सी जैसी है वो। वो पता है आपको किसके किस नमूने पे बनी है? वॉशिंगटन डी सी में एक लिंकन मेमोरियल है, उसमें ऐसे ही एक सैंक्टम सैंक्टोरम के अंदर अब्राहम लिंकन ऐसे ही आराम कुर्सी पे बड़े से लार्जर देन लाइफ तौर पर बैठे हुए हैं। तो अंबेडकर का जो अंदर यहाँ पे स्थान है वो लिंकन की मूर्ति के जैसा उसी की तरह बनाया गया है, उस साइज का नहीं है, पर लिंकन का जो सिंबोलिज्म है अमेरिका में रेस के लिए और रेसिज्म खास करके सिविल वॉर को ख़त्म करने के लिए, देश को एक साथ लेके फेडरेशन को चलने के लिए, उसका तुलनात्मक एक तरह से रूप यहाँ पे अंबेडकर को दिया गया है जातिवाद के लिए, देश में जातिवाद के समस्या के कितने हल करने के क्या क्या विमर्श हो सकते हैं उसके लिए। तो इस पार्क के अंदर कई तरह के प्रतीक हैं जो कि ऑफ कोर्स राजनीतिक हैं, क्योंकि सारी चीज़ें आमतौर पर राजनीतिक हुआ करती हैं, तो वो डिस्कोर्स भी है। और जहाँ तक मूर्तियों की बात है, हम लोग हाथी की बात कर रहे थे और हम प्रतीकों की बात कर रहे थे, तो जब इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद आ, सारे हाथियों को कवर करने की बात हुई थी पिछले विधानसभा के चुनाव में यहाँ पर, तो बड़ी एक नुआंस की बात थी कि कहा गया था कि अरे जो हाथी यहाँ बने हैं उनकी पूंछ, उनकी सूंड नीचे है, और जो बी एस पी का सिंबल है उसमें सूंड थोड़ी ऊपर घूमी हुई है। तो अगर हम प्रतीकों और नुआंस की बात करें तो ये सब भी है, तमाम चीजें आ जाती हैं।
तो इस तरह की हाँ तमाम चीजें आई
मुझे एक दूसरी बात इसमें जोड़नी है। देखिए, बात यह है कि दरिया पार करके, गोमती पार करके जब आप आते हैं तो ये एक भव्य लखनऊ है जो आपको रात में बहुत खूबसूरत दिखाई देता है। और ज़ाहिर तौर पे लखनऊ में कम जगह थी, कुछ लोग ऐसा कहते थे कि घूमने देखने के लिए, हालांकि वो भी गलत बात है। अब ये जगह जो हो गई नए लखनऊ में देखने के लिए बहुत अच्छी हो गई, रात में रौनक शाम को बहुत रहती है, खूब रंगारंगी लाइट और खूब लोग उमड़ते हैं। इसका मतलब है कि पब्लिक ने इसको एक्सेप्ट किया, भले ही शुरू में आलोचना हुई हो कि भाई ये है वो है, लेकिन अभी जिस तरह की भीड़ उमड़ती है, आप ये समझिए कि लखनऊ में बाहर भीतर हर जगह, मतलब ऐसी भीड़ यहाँ दस नब्बे चौराहा
स्मारकों के भीतर या बाहर।
गर्मी की शामों पर
है, ऐसी रौनक और ऐसी रौनक यहाँ होती है, इसका मतलब है कि वही लोग जो आलोचना करते थे शाम को यहाँ आते हैं। मुझे जो समस्या है वो दूसरी है। मैं ये कहता हूँ, आपने सैकड़ों करोड़ करोड़ रुपए इन पार्कों में लगवाए नए लखनऊ में। मेरी समस्या ये है कि लखनऊ में पुराने इलाकों में जो बहुत इम्पॉर्टेंट जगह हैं, जहाँ पर सिर्फ अगर एक करोड़ रुपए लगा दिया जाए तो उस जगह का कायाकल्प हो जाए, वहाँ वो काम नहीं किया। मैं मसलन मैं आपको बताऊँ, यहाँ एक मुग़ल साहिबा का इमामबाड़ा है, उसकी दीवारों पर जो नक्काशी है, ये लखनऊ के चिकन लखनऊ के चिकन के काम का जो पैटर्न है, जो ये जो ये आपको गुलबूटे नज़र आते हैं, ये उसकी दीवारों से लिए गए हैं। मुग़ल साहिबा का इमामबाड़ा बिल्कुल खस्ता हालत में है, आप उस पर क्यों नहीं पैसे लगाते? यहाँ पुराने लखनऊ में आपने देखा कि जैसे मिर्ज़ा दबीर है, दबीर की जो कब्र है वो किस हालत में है, एकदम ख़राब हालत में, आप उस पर काम क्यों नहीं कराते? झंडे वाला पार्क या जनाना पार्क, वहाँ कूड़ा पड़ने लगा है, आप उसमें क्यों नहीं कुछ करवाते, उसको क्यों नहीं डेवलप? आप पुराने शहर में कश्मीरी मोहल्ले में शरगा पार्क है, वहाँ क्यों नहीं काम करवाते? ये जो ऐतिहासिक जगह हैं जिनसे लखनऊ की वाकई में एक ज़माने तक पहचान रही है। मेरा सवाल ये नहीं है कि आप इस गोमती नगर में क्या हुआ, एक तरह की जब नई अर्थव्यवस्था आई उसमें पैसा राजनीति में आ गया और राजनीति और अफसरशाही के गठजोड़ में आ गया, तो सारे अफसर यहाँ रहने लगे, और कुछ माफिया किस्म के लोग रहने लगे, कुछ नेता लोग रहने लगे, बड़ी बड़ी कोठियाँ बन गई। तो अब चूंकि ये इलाका एक तरीके से नए लखनऊ का मरकज़ हो गया, रौनक हो गई यहाँ, तो अब यहाँ सारा विकास की गंगा भी यहीं बह रही है, पार्क भी बन रहे हैं, तमाम चीज़ें। मेरा सवाल ये है कि इसका एक फ़ीसदी वहाँ भी तो लगाओ जो जिस जिसको लखनऊ जिसके जिसकी तहजीब का आप बखान करते हैं।
हम कभी देखने तो आए क्लब की हालत क्या है बाकी।
यहाँ ये जो ये जो यहाँ लोग जो यहाँ रहते हैं गोमती नगर में, जो तमाम उस लखनऊ की फ्यूडल तहजीब के कसीदे पढ़ते हैं, उनको ये तौफीक कब होगी कि वो जाके कश्मीरी मोहल्ले में देख कर के आएँ कि वहाँ की नालियों की क्या हालत है, वो नखास में देख के आएँ कि वहाँ ट्रैफिक का क्या आलम है। मेरा सवाल इस बात पर है कि आप पुराने लखनऊ में या जो जिसको हम कहते हैं असली लखनऊ, वहाँ भी कुछ काम कर दें। मुझे इससे शिकायत, इफ्तिखार आरिफ का शेर है एक, वो जो आब ज़र से रकम हुई थी, आब ज़र सोने के पानी से, वो जो आब ज़र से रकम हुई थी वो दास्तान भी मुस्तनद, वो जो खून दिल से लिखा गया था वो हाशिया भी तो देखते। तो मेरा मेरी पीड़ा ये है कि लखनऊ में जो पैसा है वो एक ही जगह पर जाता है, वहीं पर वहीं पर जो विकास होता है हम उसको समझते हैं ये विकास हुआ, कि हम देखते हैं ये चौड़ी चौड़ी सड़कें हैं, ये इधर सामने पार्क, इधर पार्क। वो जो बाग हैं जहाँ पर हमारी आज़ादी की लड़ाई हुई, जहाँ पर हमने मुश्तरका तहज़ीब के सबक सीखे, जहाँ पर हमने साथ साथ गम और खुशियाँ मनाई, उन पर काम क्यों नहीं होता है? मेरा सवाल इस बात को लेकर। शुक्रिया।
इसी सवाल पे ये बातचीत ख़त्म करते हैं। आ, नया लखनऊ, नए किस्म के पार्क, नए नए निज़ाम, नई सरकारें, नई सोच अपनी जगह सही हैं। हालांकि उन सब पर इल्ज़ाम भी लगते रहते हैं। इस स्मारक को लेकर, सामने गोमती रिवर फ्रंट है उसको लेकर, अखिलेश यादव पर, मायावती पर, सब पर इल्ज़ाम भी लग रहे हैं, जांचें भी हो रही हैं। लेकिन इन सब के बीच जो हिमांशु ने कहा, जिसको हम सुबह से छान रहे थे दरअसल, है ना, नए में तो हम बिल्कुल आखिरी में आए क्योंकि हमें लगा कि बात यहाँ ख़त्म होनी चाहिए, आज पर आकर ख़त्म होनी चाहिए। और वो किस हालत में है पुराना लखनऊ, जिससे लखनऊ को पहचान मिलती है। द्वंद्व के बीच ये एक ज़रूरी सवाल है जिस पर विचार किया जाना चाहिए। लल्लनटॉप की ये कोशिश रहेगी कि स्थानीय लोगों के साथ शहर दर शहर यूं ही भटकते हुए कुछ किस्से, कुछ लतीफ़े, कुछ शेर व शायरी और कुछ अपनी बातों के ज़रिए शहर को एक नई नज़र से देखने की कोशिश जारी रहे। इस पूरे प्रयास के बारे में आपकी जो भी राय हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दर्ज करवाएं। ये बहुत ही शुरुआती कोशिशें हैं, आप लोगों के फीडबैक से हमें सुधार में मदद मिलेगी। हिमांशु, भूमिका, आपका बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहता हूँ। बस नाश्ता करवा दीजिएगा, बहुत भूख लगी है, चार बजे से भटक रहे हैं। आप देख रहे हैं the Lallantop dot com.